25 जून 1975 भारती ये लोकतंत्र के इतिहास की एकाली तारीख है ततकालीन प्रधानमंत्री इंदरा गांधी के कहने पर 25 जून 1975 को ततकालीन राष्ट्रपती फकरुतीन अली एहमद ने अमर्जनसी यानि की आपातकाल का एलान किया था आज आपातकाल के एलान को 45 साल बीट गए है भारती ये जंता पाटी यानि की बीजेपी इसे लेकर कॉंग्रिस पर हमीशा हमलवर रहती है बीजेपी की ओर से आज एक वीडियो शेयर किया गया है जिसका शीरचक है 25 जून 1975 आपातकाल लोकतंत्र का काला अध्याए इसके साथ ही बीजेपी ने एक ओर ट्वीट किया और लिखा कि कॉंग्रिस की काली कर्तूत और भारती ये लोकतंत्र के सबसे दुखत अध्याए 25 जून 1975 आपातकाल के विरोध में उठे हर स्वर का फिर्दय से वंदल वहीं बीजेपी अध्यक्स जेपी नडड़ा ने कहा कि भारत उन सभी महानुभावों को नमन करता है जिन्होंने भीशन यातनाय सेहने के बावजूद आपातकाल का चम कर विरोध किया था ये हमारे सत्याग्रहियों का तब ही था जिसने भारत के लोगतांतरिक मूलियों के एक अधिनायक वादी मानसिक्ता पर सफलता पूर्वक जीत प्राप्त की आपातकाल को लेकर ट्विटर पर कॉंग्रिस को खरी खोटी सुनाई जा रही है 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक यानी की 20 महीने के लिए देश में आपातकाल लगाया गया था ततकालीन राष्ट्रपती फकरुदीन अली एहमत ने ततकालीन प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के कहने पर भारती सम्मिधान किधारा 352 कित आधीन आपातकाल की खोशना की थी ये भारती लोगतांतरिक इतिहास का विवादास्पत और अलोगतांतरिक काल था आपातकाल में चुनाव स्थगित हो गए थी और नाकरिक अधिकारों को खत्म कर दिया गया इंद्रा गांधी के राजनितिक विरोधियों को कैद कर लिया गया प्रधान मंतरी के बेटे संजय गांधी के नेतरित्म में बड़े पैमाने पर पुरुष नस्बधी अभियान चलाये गया लोगों में काफी गुस्सा था नतीजतन 1977 का चुनाव इंद्रा गांधी हार गई थी